हे गाईज तो आज मैं आपको बताने बाला हूँ कि आप OPPOR ANO 12 PRO में एपस को हाइट क्या से कर सकते हैं तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं कई सबसे पहले आपको फोन की सेटिंग्स में चली जाना है फोन की सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक आपसन देखेगा आपको सिक्यूर्टी एंड प्राइवेसी आपको इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद गाईज नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर आपसन देखने को मिलेंगे यहाँ पर यह फ्राइवेसी पसबड्र सैट करने के लिए बोलेगा तो हमें शेटिंक्स पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद गैस यहाँ पर प्राइवची पासबड्र सैट कर लेना है तो स्कीवाद यह यहाँ Coming qualities यहाँ बोलेगा तो February सेट करने के बाद guys यह access code set करने के लिए बोलेगा तो यहाँ पर अपना access code भी set कर लेना है उसके लिए आपको settings पर click करना है click करने के बाद guys यहाँ पर अपना access code set कर लेना है और यह access code हैसे ही start होगा और हैसे ही last होगा तो यहाँ पर मैं अपना access code set कर लेता हूँ उनको access करने के लिए simply आपको dial pad पर जाना है dial pad पर जाने के बाद guys अपना यहाँ पर access code enter कर देना है enter करने के बाद guys यहाँ पर आपकी hidden apps so हो जाएंगी जो भी आपने hide कर रखी होंगी यहाँ से इन apps को आप direct access कर पाएंगे अब guys unhide करने के लिए बापस से आपको phone की settings में जाना है settings में जाने के बाद guys security and privacy में जाना है उसके बाद hide apps में जाना है और जिन apps को भी आपने hide कर रखाए simply उनको untick कर देना है और यह आपकी apps बापस आ जाएंगी तो इस तरह से guys आप OPPOR ENO 12 Pro में apps को hide और unhide कर पाएंगे तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe जरू कर देना मैं मिलता हूं को next वीडियो में तब तक के लिए keep smiling